प्याज काटते हुए अगर आंखों में बहुत आ जाएं आपके आंसू तो समझ लेना चाहिए कि आपकी सास आपको बहुत प्यार करती है। तो इसका मतलब जो है मोटू बिटिया जब काटती है प्याज तो उसकी सास बहुत प्यार करती है। तीन साल पुराना पीठ के पीछे रखा हुआ काला कुकर जो कि मांग रही है आंटी, लेकिन नहीं देंगी, ये बताओ ये क्या बात हुई, आंटी हो गई नाराज।
होंगे उसके। Hello friends,
My channel dimplevlogz। तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। तो फ्रेंड्स जी हाँ, मैं आप लोगों के साथ आज कुछ ऐसी बातें शेयर करने वाली हूँ जो सिर्फ और सिर्फ आपको इसी चैनल पर मिलेंगी। वो मैं इसलिए कह रही हूँ कि यूट्यूब ने की है मेरी बहुत बड़ी हेल्प। जी हाँ, उसने मेरे सामने कुछ ऐसी वीडियो ला के रख दी कि मैंने दो तीन बार वो वाली वीडियो मैंने देखी और मैं वो हैरान थी, मैं शॉक्ड थी। क्या सच में मैंने तो अंदाज़ा ही लगाया था, खैर अंदाज़ा क्या लगाना, हमें कहीं ना कहीं बहुत कुछ पता लग रहा था मोटू बिटिया के बारे में। तो जी मोटू बिटिया जो है तो सच में वो ही निकली जो हम सब फैमिली, यानी कि मेरी वाइटी फैमिली जिनके सामने मैंने ये बात रखी थी, तो आप लोग मतलब समझ ही जाओ, तो वो आप लोगों ने भी उस चीज़ के लिए हामी भरी थी कि कहीं ना कहीं आप लोगों को भी लगता था कि हाँ दीदी ये बात सच है कि द बॉस कौन है और सरदार कौन है। ऐसा बहुत सारी बातें हुई थी हम लोगों के बीच में, लेकिन कुछ बातें जो अभी जो खुलने जा रही है ना आप लोगों के सामने, वो हैं जूठी की। जी हाँ, जूठी को मैं अब जूठी नहीं कहना चाहती हूँ, पहाड़ों की रानी कहना चाहती हूँ। उसकी वजह भी मैं आप लोगों को बताऊंगी जल्द ही कि पहाड़ों की जो रानी है वाकई में बहुत खूबसूरत थी जब मैं उसके साथ जुड़ी थी, ठीक है, दिल से भी, दिमाग से भी और फेस से भी। जी बिल्कुल, क्योंकि उसकी बातें जो इनोसेंट बातें वो करती थी ना, वो वाकई में अच्छी थी। लेकिन अभी जो तिकड़म लड़ाती हैं तो वो पहले वाली बातें जो हैं शायद वो भूल चुकी हैं, तो कम से कम ज़्यादा नहीं तो अपनी वो वाली वीडियोस ही देख लिया करें, ठीक है, क्योंकि वो जो वीडियो है उनकी आज सामने आने से जो खुले हैं राज। अब ये मत बोलना कि डिम्पल दी उस वीडियोस के आप मुझे लिंक शेयर करो, क्योंकि मुझे पता है मुझे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आने वाले हैं, तो फिर मैं आप लोगों के साथ पर वो नहीं शेयर कर सकती, उसकी मजबूरी है कि हम लोग नहीं शेयर कर सकते ऐसे कभी भी किसी की वीडियो। लेकिन आप लोगों के सामने हम अपनी ही वीडियो में कुछ बातें आप लोगों के सामने उजागर करेंगे, जो राज हैं वो आप लोगों को भी उसमें राजदार बनाया जाएगा। तो आप राजदार मेरे कैसे बनोगे, मैं आप लोगों के साथ ये बातें शेयर करती हूँ कि जैसा कि आप लोगों को पता है कि टू रूम सेट में से कट होके मिल गया है एक रूम सेट, ठीक है, जिसमें ना खुश ही नज़र आई है हमारी दाढ़ी मूछ वाली मोटू बिटिया, क्योंकि उससे ये जालिम जो है ना रानी बहुत काम लेती है। ओके जी, क्योंकि जालिम रानी जो है तो ये रानी ने इनको बोल रखा है कि देखिए अगर आप मेरी हाँ में हाँ नहीं मिलाओगे तो फिर मैं आपको खाना नहीं दूंगी, रोटी नहीं दूंगी। ओके जी, तो फिर मोटू बिटिया कहती है तो फिर मेरी ज़िंदगी में रोशनी कैसे आएगी। अरे अगर उन्होंने मेरा वीडियो देख लिया ना, वो इस रोशनी वाली वर्डिंग से समझ जाएंगे, क्योंकि ऐसा उस वीडियो में भी बोला था कि मेरे आने से गुग्गू के, अरे मोटू बिटिया, अरे वाह तुम्हारा नाम गुग्गू कब से हो गया? जी हाँ, तो गुग्गू की ज़िंदगी में आई है रोशनी। तो गुग्गू का कहना था कि नहीं नहीं, मेरी ज़िंदगी तो पहले भी ऐसी थी, मेरी ज़िंदगी आज भी ऐसी है। और गुग्गू बहुत शैतानियाँ कर रही थी उसमें, ठीक है। तो जी मैं आपको बताना चाहती हूँ, तो फिर इसने कहा अच्छा तो फिर खाना नहीं खाना लगता आपको? तो उसने बोला नहीं, खाना खाने से तो उसको लगा कि हाँ लाइफ में रोशनी आ जाएगी। तो वाकई में आप लोगों को मैं एक चीज़ बताना चाहती हूँ, कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों के साथ वीडियो में ये बात भी शेयर की थी कि इनके वो वाले सारे फ्रेंड्स कहाँ चले गए जिनके साथ ये फेस्टिवल पे गेट टुगेदर भी करते थे, मिलते जुलते भी थे, उनका इनके घर आना जाना भी होता था, जिसमें ये बहुत ही अजीब सी खाने भी बना लेती थी, ठीक है जी। तो फिर वैसे ही, लेकिन उनके यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे खाने बनते थे और बहुत ज़्यादा बनते थे त्योहारों के दिनों में, आप लोगों को जैसा कि पता ही है। तो ये चली जाती थी उनके वहाँ पे लंच पे, और फिर कभी उन-, इन्होंने बुलाया अपने यहाँ उनको डिनर पे, सेम डे जी, सेम डे रोशनी वाला त्यौहार आता है ना हमारे फेस्टिवल यानी कि दीपावली, तो सेम डे इन्होंने बुला लिया उनको डिनर पे अपने यहाँ पे। तो जैसे ही वो डिनर पे इनके घर पे आए तो इन्होंने उनको ज़बरदस्ती से पूछा कि आपको खाना कैसा लगा, कैसा लगा आपको खाना? तो जी उन्होंने बोला हमें खाना बहुत अच्छा लगा। तो जी हमारी प्यारी जो है ना ये मोटू बिटिया दाढ़ी मूछ वाली, तो ये जब सच्ची में बताऊँ बहुत क्लेवर है भैया, बहुत क्लेवर है, ये भी बहुत तेज़ हैं, ठीक है। तो जी इन्होंने बोला ज़बरदस्ती तो नहीं कह रहे हो? तो उन्होंने बोला नहीं नहीं ज़बरदस्ती नहीं, बस वो जो हमेशा की तरह आ, पंजाब में आप लोगों को यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक कल्चर बता दूँ कि वहाँ पे ये है कि हर त्योहारों पे, मतलब दीपावली पे नहीं, वैसे करवा चौथ पे या फिर होली पे या फिर ऐसे करके ना जैसे आते हैं फास्ट वगैरह, उसमें माँ मखनी बनाई जाती है जिसमें राजमा डाल के बनाए जाते हैं, मतलब साबुत दाल बनेगी, चाहे आप साबुत मूंग भी बना सकते हो, लेकिन उड़द की दाल जो है वो दली हुई नहीं बनेगी। लेकिन ये हमेशा की तरह दली हुई ही दाल बनाई है इन्होंने दीपावली पे भी। तो आपको यही चीज़ भी मैं जहाँ पे क्लियर करना चाहती हूँ। उसके साथ पूरियाँ, ओ my God. तो मोटू ने बताया कि नहीं पूरियाँ नहीं, तुम रोटियाँ ही बना लो। तो इन्होंने जो इनके घर पे गेस्ट आए थे उनसे पूछा गया कि बताइए खाना कैसा, तो उन्होंने बोला दाल बहुत अच्छी थी, बहुत ही अच्छी थी, लेकिन साथ में जो इन्होंने एक और सब्ज़ी बनाई थी वो बहुत ही वाहियात थी। जी हाँ, खुद मोटू बिटिया और ख़ुद इन्हीं का कहना था कि वो अच्छी नहीं बनी थी, पर वो फेंक नहीं सकते, इतनी मेहनत लगी है तो उसको खाना ही पड़ेगा, क्योंकि मोटू को है कोलेस्ट्रॉल। मेरे को लगा था मेरे को ही कोलेस्ट्रॉल है, नहीं मोटू बिटिया को भी है। छोटी उम्र में इतना कोलेस्ट्रॉल कैसे हो गया भाई? हाँ, उस टाइम पे तीन चार साल पहले छोटी ही उम्र थी, ठीक है, छोटी उम्र में उमरिया में लग गया रोग, कहते हैं लोग। <laughs> ये थोड़ा सा गाना मैंने वैसे ही कर आ, गा दिया, लेकिन आपको मैं बताना चाहती हूँ जी, ये हमारी जो रानी है ये गाना गवाना चाह रही थी आ, मोटू बिटिया से। कौन सा गाना गवाना चाह रही थी मैं आप लोगों को यहीं पे बता रही हूँ, ठीक है। वो गाना था लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल, ऐसे करके था ना। तो वो जो था इन्होंने बोला कि लड़की वो क्या था, वो क्या था, ये चाहती थी बिटिया बोले वहाँ से कि ब्यूटीफुल, लेकिन वो बोलना नहीं चाह रही थी। उसने बोला याद नहीं है, कह रही हाँ वो कुछ ऐसे ही था ना, कुछ पता नहीं क्या कर गई क्या कर गई, बस इसी में रहेंगे दोनों। तो बस बात इनकी यहीं पे ख़त्म हो गई। लेकिन मेरे पास और भी बहुत सारी बातें हैं थोड़ा सा, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ अभी इनको बस यहीं पे छोड़ दिया मैंने, इनको लेंगे हम लोग अपने साथ कल। तो जी हाँ, अभी मैं बात कर रही हूँ अपनी पुतनिया की। तो जी मैं कहना चाहती हूँ कि पुतनिया जो है वो बहुत खुश हैं। सब लोगों का ये भी कहना है कि वो प्रेग्नेंट है, इस वजह से वो खुश हैं जैसा कि वो पहले रहती थी। तो चलिए पुतनिया, आपको फाइनली ये चीज़ तो पता लगी पुतन को, हमारी प्यारी बिटिया को, कि देखिए प्रेगनेंसी में खुश रहना चाहिए, जैसा कि वो लास्ट ईयर भी आप लोगों को पता है नाइन मंथ जो है बहुत खुश रही थी। उसके बाद में जो नाइन्थ मंथ की जितनी भी फ्रस्ट्रेशन है तो उसने बाद में निकाली थी। तो इस बार ऐसा कुछ मत करना, ये मैं कह रही हूँ पुतन को। लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पर ये भी बताना चाहती हूँ कि बत्ती तुम्हें क्या हुआ, तुम्हारे तो भैया टाइटल जो हैं अब क्लिक बेट टाइटल तुम लोगों के हैं, जो तुम लोग सबको कहते हो ना, लेकिन क्लिक बेट क्लिक बेट टाइटल आपके हैं, जैसा कि खबरदार अगर ऐसा किया तो। तो मुझे वो चीज़ समझ में नहीं आई थी, तो मैंने मिड नाइट जो है हमेशा ही मेरे दिमाग की बत्ती जग जाती है <laughs> और मैं आप लोगों के साथ पोस्ट शेयर कर देती हूँ। तो उसके ऊपर मुझे बहुत अच्छा कमेंट भी आया, जो कि देव कुलकर्णी करके हैं, देवयानी कुलकर्णी करके ऐसे ही है ना, तो उनका मैंने कमेंट जो है पिन भी किया है। उनका कहना है कि इसका टाइटल ये इसलिए था कि जो नन्नू है वो तो अपनी सिस के यहाँ से साग और मक्के की रोटी खा के आया है, तो फिर बोला है बत्ती ने कि खबरदार पुत्तन अगर तुमने और नन्नू ने हम लोगों से साग मांगा तो, तो खबरदार जो है ना वो पुत्तन और नन्नू को किया गया है। तो हैरानी वाली बात है ना, तो पूरे गांव को इनवाइट किया जा रहा है कि आइए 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 हमारे घर से साग ले जाइए। अगर सच्ची में मैं पंजाब में होती ना, मैं कहती कि चलो जी चलते हैं हम लोग, आधा खेत ही इनका ले आते हैं साग से भरा हुआ।
तो चलिए एक तो ये हो गया और दूसरी मैं बात यहाँ पे करना चाहती हूँ कमेंट की ही। तो उनका कमेंट मुझे आया है कि प्लीज़ अगर ये लोग ना आप लोगों आपकी वीडियो देखते हैं, तो मैंने कहा जी ओके। तो उन्होंने बोला प्लीज़ इन लोगों से कहना कि अपनी बैक साइड मत दिखाया करें। तो मैंने भी क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क छोड़ा वहाँ पे उनको रिप्लाई में, बैक साइड मतलब पीछे मतलब क्या दिखाते हैं वो समझ में नहीं आया। <laughs> तो उन्होंने जो कमेंट किया है ना मुझे रिप्लाई में, वो आप लोग उस कमेंट में जाके देख सकते हो। जी हाँ, मतलब ये अपनी पीठ जो बैक दिखाती है ना तो ये मत दिखाया करें, ठीक है। तो चलिए वो उनका ऐसा क्यों कहना था, उन्होंने ऐसा <laughs> मतलब समझ में नहीं आया मुझे। तो चलिए ये तो उनके कमेंट की बात हो गई। तो आज की मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी ना, थोड़ी सी कि क्या बहुत ही अच्छी लगी होगी, और कल की वीडियो भी मेरी बहुत अच्छी थी मुझे ऐसा लगता है। तो जल्दी से आप लोग लाइक कर देना, ठीक है। और अगर थोड़ी सी भी आपको आपके फेस पे स्माइल आई हुई होगी तो आप फिर कमेंट करके भी स्माइली बहुत सारी भेज देना, ठीक है जी। तो ऐसे ही हंसते रहें, हंसाते रहें, खिलते रहें, खिलाते रहें। तो मिलते हैं कल आप लोगों के साथ एक अच्छी सी वीडियो के साथ। अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें, क्योंकि आप हो तो हम हैं।